हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ask board में। जैसे आपको पता है कि आपका एग्ज़ाम एक फरवरी से स्टार्ट हो चुका है, तो उसके लिए देखिए यहाँ पे हम इंग्लिश का काफ़ी महत्वपूर्ण वीवीआई वायरल प्रश्न लेके आ गए हैं, तो आपको एक भी प्रश्न को स्किप नहीं करना है। और ये देखिए यहाँ पे class 12th के लिए, यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिए, class 12th के लिए Vvi Objective प्रश्न ला दिए हैं 100 मार्क्स इंग्लिश का। और ये क्लास कब चलेगा, तो सुबह में छः बजे चलेगा। तो आपको क्या करना है, सुबह छः बजे क्या करना है, आपको सुबह छः बजे डेली आपको क्या करना है, यहाँ पे इंग्लिश का क्लास जरूर करना है। तो देखिए बाबू, चैनल पे आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद से जो बेल आइकन होता है उसको दबा के आप लोग ऑल पे कर लीजिए, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। और साथ में बाबू वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो आप लोग फटाफट लाइक कर दीजिए। और देखिए हम यहाँ पे अपना व्हाट्सअप नंबर लिख देते हैं इक्यानवे पैंतीस चौहत्तर बीस चौबीस। आप लोग इस पर मैसेज कीजिए और बोलिए कि सर जी हमको ग्रुप में जुड़ना है, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो चलिए बाबू बिना किसी देरी के देखिए हम यहाँ पे पहले नंबर प्रश्न से शुरू कर देते हैं। और देखिए इसका पीडीएफ डल चुका है, यहाँ पे देखिए इसका पीडीएफ डल चुका है। लास्ट में हम बता देंगे कि आपको कहाँ से जाके डाउनलोड करना है, और जो बच्चे को पता होगा क्लास खत्म करके जाके डाउनलोड कर देगा। तो चलिए बाबू शुरू करते हैं हम पहले नंबर प्रश्न से। और आज के इस वीडियो में देखिए बाबू, हम देखिए यहाँ पे जो बार बार पूछा गया प्रश्न रहेगा, तीन से चार बार जो रिपीटेड प्रश्न रहता है, इससे ज़्यादा बार भी पूछा गया प्रश्न आज के वीडियो में बताने वाले हैं। और कल से यहाँ पे देखिए क्वेश्चनों की संख्या ज़्यादा होगी और डेली सुबह छः बजे इंग्लिश का सिर्फ क्लास होगा, तो आप लोग जरूर कीजिएगा। देखिए यहाँ पे पहला नंबर प्रश्न क्या है कि the Gujarat equivalent for civilisation means. यहाँ पे देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि द गुजराती, यहाँ पे देखिए इक्वावेलेंट फॉर सिविलाइजेशन मीन्स क्या हो जाएगा, गुड कंडक्ट। यहाँ पे क्या हो जाएगा बाबू, यहाँ पे गुड कंडक्ट क्या होगा, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन क्या होगा, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं बाबू, देखिए यहाँ पे अगले नंबर प्रश्न पे, और ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए यहाँ पे दो नंबर प्रश्न क्या है कि civilisation is the date mode of कंड, यहाँ पे देखिए conduct which point out of the main path of duty from क्या हो जाएगा, तो इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर हो जाएगा। क्या होगा, इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर होगा। ए ऑप्शन जितने भी बच्चे बता रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट सही कर रहे हैं। और कल से इससे भी बेहतर क्लास होगा इंग्लिश का सुबह छः बजे से, तो आप लोग जरूर जुड़िएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं बाबू, यहाँ पे देखिए तीन नंबर प्रश्न पे। चलिए यहाँ पे देखिए चार से पाँच बार ये देखिए यहाँ पे तीन से चार बोलिए और चार से पाँच बोलिए, बहुत ही ज़्यादा बार पूछा गया प्रश्न है। देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि Kamala Das was written the poem. यहाँ पे देखिए कमला दास द्वारा लिखित कविता कौन सी है, तो कमला दास द्वारा बाबू देखिए यहाँ पे लिखित कविता कौन सी है, तो माई ग्रैंड मदर हाउस। यहाँ पे क्या करेंगे सभी बच्चे, सी ऑप्शन को सही करेंगे। वेरी गुड, यहाँ पे सभी बच्चे सही जवाब दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। चलिए यहाँ पे चार नंबर प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए कि John Donne was written the poem. यहाँ पे देखिए ये भी प्रश्न चार से पांच बार पूछा गया प्रश्न है और आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है आप लोग के लिए यहाँ पे, तो आप लोग सभी बच्चे क्या कीजिएगा, सभी प्रश्नों को याद कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पे John Donne was written the poem, तो जॉन डोने द्वारा लिखित यहाँ पे देखिए कविता कौन सी है, तो sweetest love I do not go. कौन सा बाबू यहाँ पे sweetest love I do not go, यहाँ पे क्या होने वाला है, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे।
देखिए बाबू पाँच नंबर प्रश्न क्या है, अच्छे से पढ़िए इसको। पाँच नंबर प्रश्न क्या है कि the earth was the written the poem. यहाँ आप देखिए the earth has been written the poem, क्या लिखा है? The earth has been written the poem, यानी द अर्थ किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये एच ई बिट्स के द्वारा लिखा गया है। यहाँ पे क्या करेंगे सभी बच्चे बी ऑप्शन को हंड्रेड परसेंट सही कर देंगे। आगे बढ़ते हैं बाबू, देखिए यहाँ पे अगले नंबर प्रश्न पे चलिए, यहाँ पे छः नंबर प्रश्न का आप लोग जवाब दीजिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है 2023 के लिए, तो इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे छः नंबर प्रश्न का आपको आंसर देना है कि इंडियन, यहाँ पे देखिए civilization point out of man, यहाँ पे देखिए जो सिविलाइजेशन पॉइंट होता है वो आउट ऑफ मैन होता है किसके? द पाथ ऑफ ड्यूटी के। किसके बाबू यहाँ पे? तो द पाथ ऑफ ड्यूटी के होता है, तो इसे आप लोग याद रखिएगा। सी ऑप्शन जो भी बच्चे बता रहे हैं यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही कर रहा है। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। चलिए सात नंबर प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए कि कलम, Kamala Das is a dash poetist. यहाँ पे चलिए आपको क्या बताना है, कमला दास कहाँ की यहाँ पे देखिए पोएटिस्ट थी, तो देखिए यहाँ पे ये कहाँ की थी बाबू यहाँ पे, तो ये इंडिया का थी, इसे आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा बाबू, यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। चलिए यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न का आप लोग जवाब दीजिए कि John Donne is dash poet. यहाँ पे देखिए आपको क्या बताना है कि जॉन डोने कैसे यानी कवितज्ञ थे, तो देखिए यहाँ पे जॉन डोने कैसे थे बाबू, यहाँ पे बहुत ही बढ़िया, यहाँ पे बहुत ही बढ़िया मेटाफिजिकल जिनका आ रहा है उनका एकदम हंड्रेड परसेंट सही है बाबू। यहाँ पे देखिए जो भी बोल रहे हैं मेटाफिजिकल उनका क्या होने वाला है, हंड्रेड परसेंट सही जवाब देने वाले हैं। और बहुत सारे बच्चे यहाँ पे आठ का बता रहे हैं कि बी ऑप्शन होगा, बहुत ही बेस्ट। और देखिए यहाँ पे छः बजे सुबह में इंग्लिश का क्लास चलेगा, सौ मार्क्स। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए इंग्लिश का क्लास चलेगा सौ मार्क्स इंग्लिश का सुबह छः बजे डेली, तो आप लोग छः बजे आइए और क्लास कीजिए। आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। चलिए यहाँ पे नौ नंबर प्रश्न का आप लोग आंसर दे दीजिए, D H Lawrence was written the poem. चलिए यहाँ पे आज बता दिए हैं कि आज जो प्रश्न होगा तीन से चार बार पूछा गया प्रश्न होगा और सभी प्रश्न यहाँ पे देखिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। चलिए यहाँ पे आपको बताना है कि D H Lawrence was written the poem. तो देखिए डी एच लॉरेंस द्वारा लिखित कविता कौन सी है, तो स्नेक है। कौन बाबू यहाँ पे है? स्नेक है। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। चलिए यहाँ पे दस नंबर प्रश्न का आप लोग जवाब दे दीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है 2023 के लिए। और देखते हैं कौन सा बच्चा यहाँ पे टॉप कर जाता है, इसका जवाब देखिए बहुत बढ़िया, Mahatma Gandhi was written the lesson. चलिए फटाफट इसका आंसर दीजिए बाबू यहाँ पे, बहुत best. Mahatma Gandhi was written the lesson, तो महात्मा गांधी के द्वारा लिखित कौन सा है बाबू, यहाँ पे एकदम फेमस प्रश्न है, इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर। यहाँ पे देखिए Indian civilization and culture, C option क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब होने वाला है। चलिए यहाँ पे ग्यारह नंबर प्रश्न पे आते हैं। चलिए ग्यारह का आंसर दीजिए कि जॉनसन वाज ए पुअर। यहाँ पे देखिए जॉनसन वाज ए पुअर क्या होगा, तो जॉनसन वाज ए क्या हो जाएगा, पुअर फार्मर। यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, पुअर फार्मर होगा। ए ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब होने वाला है। आगे बढ़ते हैं, चलिए बारह नंबर प्रश्न पे।
चलिए देखिए बाबू बारह नंबर प्रश्न क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिए। I have a dream is written by, यहाँ पे देखिए आपसे क्या पूछा गया है, I have a dream के लेखक कौन है, तो I have a dream के लेखक कौन हो जाएंगे, तो मार्टिन लूथर किंग जूनियर। बहुत ही बेस्ट यहाँ पे, बहुत ही बढ़िया। यहाँ पे देखिए सी ऑप्शन क्या होने वाला है, बिल्कुल ही सही जवाब होने वाला है। चलिए यहाँ पे तेरह का आंसर दीजिए। यहाँ पे देखिए तेरह नंबर प्रश्न क्या है कि who wanted to kill the snake. यहाँ पे देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि who wanted to kill the snake, कौन चाहता था स्नेक को मारना, तो देखिए बाबू कौन चाहता था, तो तेरह का क्या हो जाएगा, बहुत बढ़िया the poet. जिनका आ रहा है the poet वो तो गर्दा उड़ाने वाले हैं एग्जाम में। ए ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा और हंड्रेड परसेंट सही जवाब होगा। और कल से ही आप देखिए क्वेश्चन का संख्या ज़्यादा रहेगा और सभी प्रश्न वायरल रहेगा, तो इसीलिए कल से यहाँ पे क्या कीजिएगा, छः बजे आइएगा। इंग्लिश का आपको ऑब्जेक्टिव स्पेशल मिलेगा छः बजे, और कल से बारह बजे बायोलॉजी का भी स्टार्ट हो रहा है, तो सभी क्लास कल से एकदम रेगुलर स्टार्ट होने वाला है। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। चलिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है, चौदह नंबर मोस्ट इंपॉर्टेंट है बाबू, इसको तो आप लोग याद कर लीजिएगा। और चलिए यहाँ पे कल के क्वेश्चन में क्या रहेगा, इंग्लिश ग्रामर भी रहेगा, तो इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न क्या है कि doctor Zakir Hussain was born in, तो देखिए डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म कहाँ हुआ था, तो हैदराबाद में हुआ था। कहाँ पे हुआ था, हैदराबाद में हुआ था। सी ऑप्शन क्या होने वाला है, बिल्कुल सही जवाब होने वाला है। और जितने भी हमारे प्यारे स्टूडेंट सी ऑप्शन बता रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं, ऐसे ही आपकी तैयारी होना चाहिए। चलिए यहाँ पे आप लोग पंद्रह नंबर प्रश्न का जवाब दीजिए कि रूपर्ट ब्रुक, यहाँ पे देखिए रूपर्ट ब्रुक वाज, यहाँ पे देखिए रिटर्न द पोएम, यहाँ पे क्या लिखा है, रूपर्ट ब्रुक वाज द लिखित कविता। यहाँ पे देखिए रूपर्ट ब्रुक के द्वारा लिखित यहाँ पे कविता कौन सी है, तो देखिए बाबू कौन सी है, तो the soldier है। क्या है बाबू यहाँ पे द सोल्जर है। यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा। चलिए यहाँ पे सोलह का आंसर दे दीजिए। चलिए यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न क्या है कि मार्टिन लूथर किंग जूनियर यहाँ पे देखिए बिलोंग टू, यानी मार्टिन लूथर किंग कहाँ पे, कहाँ से मतलब बिलोंग करते थे, तो देखिए मार्टिन लूथर किंग कहाँ से बिलोंग करते थे, तो मार्टिन लूथर किंग यहाँ पे देखिए द यूएसए, यहाँ पे देखिए यूनाइटेड स्टेट अमेरिका, यहाँ पे देखिए डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब होने वाला है, हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर होने वाला है। आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। चले यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न का आप लोग जवाब दीजिए कि doctor Zakir Hussain was written the lesson, most important है, चार से पांच बार ये पूछा गया प्रश्न है और मोस्ट वीवीआई भी है। यहाँ पे देखिए मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा बाबू कि doctor Zakir Hussain was written the lesson, तो doctor Zakir Hussain was written the lesson, तो भारत इज माई होम, कौन सा बाबू यहाँ पे भारत इज माई होम, यहाँ पे सी ऑप्शन क्या होने वाला है, बिल्कुल ही सही जवाब होने वाला है। आप लोग तो एकदम गर्दा जवाब दे रहे हैं, मजा आ रहा है आप लोग का यहाँ पे आंसर देख के। चलिए आज के इस वीडियो में हम नाम नहीं लेंगे, सुबह वाले वीडियो में किसी भी बच्चे का नाम नहीं लेंगे, सिर्फ पढ़ाई करेंगे और आपका आंसर देखेंगे। चलिए यहाँ पे देखिए अठारह नंबर प्रश्न का आप लोग आंसर दीजिए कि D H Lawrence was written the poem. यहाँ पे देखिए बहुत ही टेस्टिंग प्रश्न है, यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रश्न है कि D H Lawrence was written the poem, तो D H Lawrence was written the poem, तो कौन बाबू यहाँ पे स्नेक, यहाँ पे क्या होगा बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है यहाँ पे देखिए 19 number, dash was the great यहाँ पे देखिए ओरेटर। यहाँ पे देखिए बहुत ही बेस्ट प्रश्न है, इसका जवाब दीजिए फटाफट आप लोग। उड़ाइए बाबू इस प्रश्न को। डैश वाज ग्रेट यहाँ पे देखिए ओरेटर तो कौन है बाबू यहाँ पे, तो बॉल बिल्कुल बढ़िया जवाब दे रहे हैं कि मार्टिन लूथर किंग जूनियर क्या है, बहुत बढ़िया सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब होने वाला है। चलिए यहाँ पे जल्दी जल्दी हम आपको यहाँ पे कराने वाले हैं क्योंकि अभी तक हम इंग्लिश का तैयारी नहीं करवाने हैं, लेकिन जो बचा हुआ दिन में दिन है उसी में सब आपका इंग्लिश का तैयारी करवा देंगे। डेली सुबह आइए और छः बजे यहाँ पे हमसे इंग्लिश की तैयारी कीजिए। चलिए यहाँ पे बीस का आप लोग आंसर दे दीजिए। चलिए बीस नंबर प्रश्न क्या है कि doctor Zakir Hussain was a great यहाँ पे क्या थे, यहाँ पे देखिए doctor Zakir Hussain was great क्या थे, फटाफट आंसर दीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो देखिए यहाँ पे doctor Zakir Hussain was a great nationalist, बहुत ही बढ़िया सी ऑप्शन जिनका आ रहा है हंड्रेड परसेंट सही आ रहा है, बहुत ही मजा आ रहा है। चलिए यहाँ पे सभी बच्चे सही जवाब दे रहे हैं। जैसे हम आपको बता रहे हैं कि छः बजे वाला वीडियो में इंग्लिश वाला में हम आपका नाम नहीं लेंगे, आप लोग सिर्फ पढ़ाई कीजिए, पढ़ाई पे फोकस कीजिए, जल्दी जल्दी क्वेश्चन कर लीजिए और डेली सुबह छः बजे ये क्लास होने वाला है। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। इक्कीस नंबर प्रश्न क्या है कि एंटोन चेखव वाज यहाँ पे देखिए रिटर्न द लेसन, यहाँ पे क्या लिखा है एंटोन चेखव वार, यहाँ पे देखिए रिटर्न द लेसन, तो देखिए किसने लिखा है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे कौन सा लिखा है, तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, बहुत बढ़िया ए मैरिज प्रपोजल, बहुत बढ़िया। यहाँ पे जिन भी बच्चों का बी आ रहा है उनका हंड्रेड परसेंट सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। यहाँ पे देखिए बाईस नंबर प्रश्न क्या है कि Martin Luther King junior was एक क्या थे, तो देखिए यहाँ पे मार्टिन लूथर किंग जूनियर वो क्या थे, तो वो यहाँ पे देखिए क्या थे, नेग्रो थे, बहुत बढ़िया। यहाँ पे देखिए नेग्रो होता है और यहाँ पे देखिए यूएसए में क्या होता है, दो प्रजातियां होती है, एक गोरे का और यहाँ पे देखिए काले का एक, तो काले वाले को क्या कहते हैं, नेग्रो कहते हैं, तो इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो जो मार्टिन लूथर किंग जूनियर थे वो क्या थे, नेग्रो से थे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होने वाला है। आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। चलिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है तेईस नंबर। चलिए तेईस का आप लोग जवाब दीजिए कि सिंगा यहाँ पे देखिए नोया होगा, सिंगा मोया नहीं होगा, Singanoya was written the lesson. चलिए यहाँ पे देखिए Singanoya was written the lesson, फटाफट इसका आंसर दीजिए। तीन सेकंड टाइम है, देखते हैं कौन सा बच्चा यहाँ पे बाजी मार लेता है। बहुत ही बेस्ट यहाँ पे, बहुत ही बढ़िया। चलिए यहाँ पे Singanoya was written the lesson, तो दो आर्टिस्ट बहुत ही बढ़िया, जिनका भी आ रहा है सी उनका होगा एकदम पूरा सही हंड्रेड परसेंट, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, चलिए चौबीस नंबर प्रश्न पे आ गए बाबू, फटाफट यहाँ पे देख लीजिए कितना जल्दी जल्दी यहाँ पे क्लास हो रहा है, इससे भी फास्ट कल होगा क्योंकि कल यहाँ पे देखिए क्वेश्चनों की संख्या यहाँ पे ज़्यादा होने वाला है। चलिए यहाँ पे चौबीस का आंसर दीजिए कि pinch of snuff is written by. चलिए फटाफट जवाब दीजिए, तीन से चार बार ये भी पूछा गया प्रश्न। चलिए क्या बताना है बाबू यहाँ पे कि ये पिंच ऑफ स्नूप किसके द्वारा लिखा गया है? तो मनोहर मालगोनाकर। बहुत बढ़िया, जिनका भी आ रहा है सी उनका एकदम 100% सही है। बाबू वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट पहले वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद से जो बेल आइकन होता है उसको दबा के आप लोग ऑल पे कर लीजिए। व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो इस पर मैसेज कीजिए और बोलिए कि सर जी हमको ग्रुप में जुड़ना है, हमको ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए 25 नंबर प्रश्न पे। चलिए यहाँ पे 25 नंबर प्रश्न क्या है कि सिबेई वाज, यहाँ आप देखिए 12 ईयर ओल्ड, यहाँ पे देखिए डैश बॉय। तो देखिए सिबेई जो था, जो 12 साल का बच्चा कहाँ का था? तो जैपनीज था, जापान का था। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन कौन सा है? तो बी वाला ऑप्शन में लिखा है जैपनीज। बहुत बढ़िया। यहाँ पे देखिए सिबेई क्या था? 12 साल का जापानी लड़का था। यहाँ पे क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। चलिए यहाँ पे 26 का आप लोग जवाब दीजिए कि Bertrand Russell was written the lesson. तो देखिए यहाँ पे इनके द्वारा लिखा गया है, यहाँ पे देखिए कौन सा लेसन है। बहुत बढ़िया, 26 का जितने भी बच्चे यहाँ पे देखिए आइडिया डेट हैव हेल्प, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यहाँ पे आइडिया डेट हैव हेल्प्ड, बहुत बढ़िया। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही जवाब होने वाला है। जितने भी बच्चे हमारे प्यारे साथी यहाँ पे बी बता रहे हैं, यहाँ पे 100% उनका सही जवाब होने वाला है। आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए इसका पीडीएफ डल चुका है। यहाँ पे देखिए अब हर क्लास का पीडीएफ मिलेगा आपको, तो आपको क्या करना है, सिर्फ जाके वहां से डाउनलोड कर लेना है। चलिए यहाँ पे 27 का आप लोग आंसर दीजिए कि नानू काका वाजे डैश डैश। यहाँ पे देखिए नानू काका वाजे वेरी डैश मैन। यहाँ पे देखिए नानू काका वाजे क्या थे, बहुत चालाक थे। बहुत एगो को आदमी चालाक नहीं होता है, तो वही नानू काका खाते बाबू यहाँ पे। तो नानू काका वाजे वेरी क्लेवर मैन, क्या थे, क्लेवर मैन थे। डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे 28 नंबर प्रश्न का आप लोग आंसर दे दीजिए। चलिए 28 नंबर प्रश्न क्या है कि Shibei reads at dash school. चलिए यहाँ पे ये भी इंपॉर्टेंट होने वाला है बाबू। यहाँ पे देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ पे देखिए सीबीआई, यहाँ पे देखिए रीड्स एट, यहाँ पे देखिए प्राइमरी स्कूल। तो देखिए यहाँ पे प्राइमरी कौन है, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए बाबू यहाँ पे चलिए 29 नंबर प्रश्न पे। चलिए यहाँ पे देखिए 29 नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है कि समर इन कोलकाता। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, summer in Kolkata is a collection of the poems by, यानी देखिए किसके द्वारा लिखा गया है, तो देखिए बाबू यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका, तो ये कमला दास के द्वारा लिखा गया है। ये ऑप्शन क्या होने वाला है, यहाँ पे 100% सही जवाब होने वाला है। और ये 30 प्रश्न में से देखिए यहाँ पे 7 से 8 प्रश्न हूबहू लड़ेगा, ये हमारा गारंटी है, तो आप लोग सभी प्रश्नों को याद कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पे 30 नंबर प्रश्न क्या है यहाँ पे कि पिंच ऑफ स्नूप is, यहाँ पे देखिए क्या पूछा गया है कि ये पिंच ऑफ स्नूप is ये क्या है, तो ये पिंच ऑफ स्नूप क्या है, यहाँ पे एक शॉर्ट स्टोरी है। यहाँ पे क्या है, एक शॉर्ट स्टोरी है। जिन भी बच्चों का सी आ रहा है वहां पे क्या हो जाएगा, 100% सही हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे नया क्लास स्टार्ट हुआ है 6 बजे सिर्फ इंग्लिश का। यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, सिर्फ इंग्लिश का क्लास चल रहा है यहाँ पे छः बजे से। कल से आइए आप लोग छः बजे जरूर कीजिए कीजिए यहाँ पे क्लास। और देखिए यहाँ पे पीडीएफ इसका डाउनलोड नहीं किए हैं तो जाके फटाफट डाउनलोड कर लीजिए। आपको गूगल पे क्या सर्च करना है, ए एस के और देखिए यहाँ पे बी ओ ए आर डी, आपको ask board लिख के सर्च करना है और जाके यहाँ पे आपको पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है। तो जाके आप लोग फटाफट पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। और डेली सुबह आइए छः बजे क्लास होगा। अब डेली यहाँ पे देखिए रेगुलर छः बजे क्लास होगा तो आपको करना पड़ेगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए बाबू। यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके जो बेल आइकॉन होता है उसको दबा के ऑल पे कर लीजिए। और देखिए यहाँ पे आप लोग क्या कीजिए और यहाँ पे देखिए जाके इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं ऐसी अगली क्लास में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.